नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं हूं आपकी दोस्त कविता। Radha ki Rasoi में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। दीपावली स्पेशल में आज हम मसालेदार namak pare बनाएंगे। इसे आपने एक बार बना लिया तो बार बार बनाना चाहोगे। तो चलो देर किस बात की, रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
परात में एक स्ट्रेनर रखेंगे, स्ट्रेनर से मैदा छानेंगे। यहाँ पर हमने दो कटोरी मैदा छान कर लिया है। मैदा को छान कर बीच में जगह बनाएंगे। वन फोर्थ कटोरी पीनट ऑयल और वन फोर्थ कटोरी मेल्टेड देसी घी डालेंगे। हाफ टी स्पून अजवाइन और एक टीस्पून नमक डालेंगे। पहले इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। मैदा को मुट्ठी में बांधने पर इसका लड्डू बनने लगा है। इसका मतलब हमने परफेक्ट मोयन दिया है। थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर पूरी की तरह टाइट आटा लगाकर तैयार करेंगे। आधा घंटा रेस्ट के लिए रखेंगे। आधा घंटे के बाद डो को दो तीन मिनट तक अच्छे से मसलेंगे। इसे रोल करेंगे। अब रोल से लोइयां तोड़ेंगे। यहाँ पर हमने चार लोइयां तोड़ी हैं। अब इसे गोल करेंगे। एक लोई किचन स्लैब या चकले पर रखकर बेलेंगे। नमक पारे की रोटी नॉर्मल रोटी से मोटी और बड़ी रखेंगे। नमक पारे की रोटी हमने बेल कर तैयार कर ली है। नाइफ से इसे मनचाही शेप में काटेंगे। रोटी के किनारे हम हटा देंगे, बीच से आधा काट कर नमक पारे को एक प्लेट में रखेंगे। दूसरी रोटी भी हमने बेल कर काट कर तैयार कर ली है। इसे भी प्लेट में रखेंगे। कढ़ाई में हमने पीनट ऑयल गर्म होने रख दिया था। मीडियम गर्म ऑयल में लो फ्लेम पर पहले एक नमक पारा डालकर चेक कर लें। ऑयल में बबल्स आने के बाद ही थोड़े थोड़े करके नमक पारे और कढ़ाई में डालेंगे। हर दो से तीन मिनट के बाद नमक पारे को उलटते पलटते रहेंगे ताकि सभी ओर से नमक पारे अच्छे से फ्राई हो सकें। नमक पारों में गोल्डन ब्राउन कलर आने पर कढ़ाई के किनारे पर लगाते हुए इसे निकालेंगे। बाकी बचे नमक पारे भी थोड़े थोड़े करके कढ़ाई में डालेंगे। हर दो से तीन मिनट के बाद इसे उलटते पलटते रहेंगे। इनमें सुनहरा कलर आने पर कढ़ाई के किनारे पर लगाते हुए इसे निकालेंगे ताकि एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए। कढ़ाई से निकालने के बाद भी इनका कलर और डार्क होगा। प्लेट में हमने काली मिर्च पाउडर, काला नमक, पुदीना पाउडर और चाट मसाला लिया है। सारे मसाले हमने हाफ टी स्पून लिए हैं। मसालों को मिक्स करके गरम-गरम नमक पारे के ऊपर डालेंगे ताकि मसाले अच्छे से चिपक जाएं।
हल्के हाथों से इन्हें मिक्स करेंगे। नमक पारे को एक प्लेट में सर्व करेंगे। एक नमक पारा आपको तोड़कर दिखाते हैं कितने सॉफ्ट बने हैं। इस दीपावली पर ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and bye bye.